डियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वाचिंग सी एनर आई डियर फ्रेंट्स आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूं इस चैनल की सुरुवात एक चुल में केमेस्ट्री डाउट सॉल्विंग से सुरू हुई थी इस्टुडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था authentic answer नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ minimum time में maximum study करनी थी तो एक ए concept लेके authentic knowledge देनी है और minimum time में maximum study करानी है इस concept के साथ इस channel के शुरुआत हुई थी बाद में student की demand आने लगी कि sir ये video वो video तो फिर different domain के और different subject के कई सारे video को इसमें upload किया गया जो की class 5th से start है आप इसको playlist में जाकर देख सकते हैं तमाम video हिंदी medium के हों चाहिए वो English medium के हों और किसी भी label के हों लगबख सारे label के video आपको इस channel पर मिल जाएंगे अभी तक लगबख 1800 प्लस यानि 1800 प्लस वीडियो जो है वो इस channel पर अपलोड किये जा चुके हुए है जो की different domain के है आप एक बाप playlist सर्च करेंगे I hope कि आपके काम के वीडियो यहां पर मिल जाएंगे आपका प्यार लगातार मुझे मिल ला है और यह आगे भी मिलते रहना चाहिए क्योंकि यह motivation के लिए बहुत जादा जूरी है बट अभी के data के साब से आज के data के साब से अगर मैं देखू तो लगबख 75% viewers जो है वो इस channel के non subscriber है जिन्होंने subscribe नहीं किया है कि 25% viewers ने ही subscribe किया हुआ इस channel को तो भाई subscribe करना बहुत जूरी है और अगर आपका कोई भी comments है कोई समिच suggestion है तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा जूरी है तो प्लीज इसको करते रहिए subscribe करते रहिए like करते रहिए share करते रहिए comments करते रहिए आप भी motivated रहिए और मुझे भी motivated करते रहिए वो यही आसा के साथ वीडियो शुरू करते आए इस question को solve करते है question कर रहिए प्रतम कोट की अविक्रिया के लिए vague strong अर्द आयू काल में संबंद बताईए तो इस पर question भी बहुत ज़्यादा पूछे आते हैं तो प्रतम कोट की अविक्रिया के लिए vague strong यानि की vague strong क्या होता है के होता है और आयू काल काल जो होता है वो क्या होता है वो टी हाफ होता है इनके बीच में आपको relation बतानी है तो देखिए एक formula होता है k equal to जो होता है वो था 0.693 by t-half ठीक है ना k equal to 0.693 by t-half तो यहाँ पर देखिए k equal to दिया हुआ जाएगा t-half बराबर हो जाएगा 0.693 by k अब ज़रा देखो t-half बराबर 0.693 by k यानि यही answer a जो होगा वो आपका correct answer हो जाएगा